नमस्कार भाईयों आप सभी का स्वागत है फेंटासीजन में आज की इस वीडियो में बात करेंगे साउथ अफ्रिका बासेश बंगलादेश की बिच होने वाले थार्ड ओडियाए मैच के बारे में और साथ में बताएंगे कि कौन प्लियार आपके लिए बैस्ट केप्टिन का चोईस होने वाला है सो भाईयों यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करों इससे पहले एक रिक्वेश्ट करना चाता हूँ अगर आप हमारी चैनल पर नए विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोट विच्ट को और कर दिजाएगा क्योंकि आपको सिर आफ'llर विच्ट करंकर लिंक आपको डिस्क्रिप्शंग और फार्ट कमेंड में मिल जाएगा यहाँ यहां पे टोस्के बाद जो भी फाइनिल Hier hote आपको टेलेग्राम पे ही मिलता है तो टेलेग्रम पे जूरना बहुत जरूरी है ठीक है ठीक है चलिए यहां पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं पीच रिपोट को ठीक है तो यह मैच खेला जाएगा सूपर स्पोर्ट पर्क सेंचुरेन के मै मैं जो पीच एक बैलेंस पीच है लेकिन यहाँ पर बंगलादेश की टीम साउथ आफ्रीका के सामने वीक टीम है और आपको ज्यादा से ज्यादा प्राइरिटी देना है साउथ आफ्रीकान बॉलर को ठीक है और भाई यह सारे चीजों को ध्यान में रखते हुए आज का ग इमों में जैसे कि यहाँ पर साउथ आफ्रीका की तरफ से आपको दो किट किपिंग से आपको देखने को में लेगा डिक और के ब्रेंट ठीक है और बंगलादेश की तरफ से आपको देखने को में लेगा लिटन दास और एम रहीम ठीक है वाई तो देखो यहाँ पर मेरे च्छे टीमों में डिको कॉनफर्म रहने वाला है स्मॉल लिग में भी कनफर्म रहने वाला है ठीक है डिको को में सारे च्छे टीमों में ले रहाऊं ग्रेंड लिग स्मॉल लिग के लिए ठीक है और यहाँ पर जो एक स्पोर्ट है ना भाई यह स्पोर्ट में यहाँ पर के वेरिन होगा मेरा और बाकी चार टीमों में यहाँ पर लिटन दास है मेरा लिटन दास दो टीमों में होगा और एम रहीम दो टीमों में होगा देखिए यहाँ पर आगर ऑप चाते हूं तो लिट्र न दास बेहतरिन फ्लियार हो सकता है मतलब बरिया बंलबाज है और बेहतर न प्लियार है तो आप अगर चाते हो कि है मर्हिम के जगह फिर युट ब्रहार को रखना है तो रख सकते हो ठीक है जitative कि एक टीमों में एम रहीम को रखके आप लिटानदास को तीन टीमों में रख सकते हूं ठीक है लेकिन मैं आभी बैलेंस टीम बना रहा हूं यहाँ पे मैं दो टीमों में मुस्तविकुर रहीम और यहाँ पे दो टीमों में लिटानदास को रख रहा हूं तो आई होब भाईय एनने को यहां तक आपको समझ में आचुकाई ठीक है यहाँ पर जीको कनफार्म छेटीमों में और बाकी जो तीन गैठ केुण सेहे वह दो-दो करके छेटीमों में मेरा कनफार्म रहने वाला है ठीक है अभी देखो यहाँ पर 한데 में दोud बेंटिंग सेक्षन से फिल करूँंगा साओथ अफ्रिका की तरफ से और ये होगा मेरा बंगलादेश की तरफ से ठीक अ Effects so यह कौन होने वाला ऐथि कि अब देखिए यहाँ यहाँ पर यहाँfly आपको साओथ अफिक की तरफ से देकने को में लगा जे ठीक है जो कि दो में चुमें पहले में चुमें चार और दूसरे में चुमें 26 रन का पारी उन्होंने खेला है अभी टी बभु मां टी बभु मां दोनों में चुमें 30 से उपर रन के हैं एक में चुमें 31 और एक में चुमें 37 और लास्ट में उनको हमने बोलिंग में भी देख दया नहीं और नॉट आउट रहा साथ में वेक ट लिया आठ रान के साथ ठीक है तो पहले मैच में । पढ़ती-टैफ सेंक्जों, आठ रान 2 रान 2 तो तो यहां च्वैनल में पेंगों psychology मिलेगा तो जो कि लास्ट में उनका बेटिंग यह थो पहले में जो में हुनने 79 रण बनाए ठीक है तो वाई देखो बंगलादेश यहाँ पर अगर साउथ आफ्रीका यहाँ पर पहले बेटिंग कर ना तो यहाँ पर नीचे मतब यह जो जे मलन है टी बबुमा है डी बेंडर सन्हों जे डेविट मिलर है इस सब को में यह पर कोमेशन करके अगर साउथ आफ्रीका चेस करने आये तो साइधी में इन दोनों को डेविट मिलर और यहाँ पर बेंडर सन्हों को ना ही लो ठीक है टी बबुमा और जे मलन के साथ में जाओंगा ठीक है आई होप कंफर्म हुआ है और जो भी फाइनल अपडिट होगा मैं आपको टेलिग सका कवा लाओं की है अब बहबुमा टी बबुमा और बेंडर सन और डेविट मिलर तो यहाँ पर मैं अभी डेविट मिलर को ड्रॉप कर रहां रहाँ ठीक है अगर साउत एवरिगा पहले बेटिंग करता है तो डेविट इसमिलर को मैं जरूर लोगं फिक है अभी के लिए देविट मिलार को द्राप कर रहा हो ठीक है तो यहाँ पर टी बबुमा और डर्शन को मैं तीन-तीन टीम कर के च्सेटिंस में डाल दूंगा ठीक है ठी बबुमा और यहाँ पर बेंडर्शन clearly बबुमा रहेगा मेरा तीन टीमों Karma और तीन कामेरा तीन महां ठीक है अगर यहाँ पर साउथ अफ्रिका पहले बेटिंग करना आये तो डेविट मिलार को मैं कनफर्म लोगा ठीक है वाई तो आभी के लिए मैं टॉफ थ्री बनलेबास के साथ जा रहा हूं फोर बनलेबास के जा जा रहा हूं और यहाँ पर विकिट केपिंग सेक्शन से ह ही तो टूटल मिला के फोर बनलेबास होगा कुछ-कुछ टीमों में और कुछ-कुछ टीमों में तीन बनलेबास होगा साउथ अफ्रिकान की टॉफ बनलेबास तो इस हिसाब से मैं अभी जा रहा हूं और अभी जो यह स्पोट है यह फिल होगा बंगलादेश की तरफ से ठ बेटिंग अना तैहे कनफर्म है ठीक है क्योंकि बेटिंग इतना स्टॉंग नहीं है साउथ आफ्रिकन की बॉलिंग के सामने और पीछले मैचो में हमने देखा क्या जबर्दस बॉलिंग लाइन लेंध थे ठीक है तो वही यहाँ पर में कॉंबिनेशन करने वाला हूं ठीक ह रहे हुआं है बंगलदेश के तरफ आपको दीखने के मिघ लगा और याज बेटिंग ओड़र टॉप लॉण फ्रॉप जायेगा तो यहाँ अब期न कर्ट graduates तो तमेम इखबाल को मैं रखूंगा ती इकबाल और यहाँ पर यासिर अली को भी मैं रखूंगा और यहाँ पर एह हुसेन भी होगा मेरा कि यह स्पॉर्ट कॉन्फर्म रहने वाला है ठीक है यहाँ पर इस पॉर्ट पर थूरा स्टेंज आ सकता है और टोच की बाद डेविट मिलर के साथ ठीक है टोस्च के बाद आभी देख़ो यहाँ पर दो दो टीम करके मैं रखूंगा है यह स्पोट कंफार्म है या सिरय दो टीमों में तामें विघ्भाल दो टीमों में और ए यहела टीमों में मेरा ठीक है आप देंको और्डाउंडर स्पोट और मैं दोनों स्पोट बंग्लादेश की तरफ से से फिल करने वाला हो एक में तो शाकेबल हसान कनफार्म है और हावाई अगर प्लेइंग सी लेविल में कोई भी चेंज आता है तो मेरा यह यह वाल रॉंडा स्पोर्ट थोड़ा चेंज हो सकता है ठीक है जो भी फाइनल अपडेट होगा मैं आप टेलिग्रम पर बता दूँ मैं रखने वाला हूँ है और यहाँ मेहदी हसान मिराज को मैं मेहदी हसान मिराज को मेह 3 सूर्ण में रखने वाला हूँ कुछ इस तरह से मेरा करें तो अ कि की bowling section को feel कर ले ठीक है तो bowling section की बात करें तो यहाघ पर मेरा जाएगा ठीक है तो चार में से के रोबाड़ा कंफर्म है सारे टीमों में स्मॉल लिग में भी और यहां पर क्या मोहराज कंफर्म है ती सम्सी और एयलकी के बाद सात यहां पर मैं मुदेंशन करने वाले हूं इन दोनों को मैं टीन टीमों में डीवडेट कर दूँगा ठीक है कि टीमों में तीमों में डीवडेट कर दूँगा खूंगा इस तरह से अगाумेरा बोलीर सेक्ष치가 में आवी जो भांग्लादश की तरह से फिल होने वाला है बोलिंग सेक्शन यहाँ पर मेरा रहेगा ऐस इस्लम रहेगा मेरा Чार्टीम और दसकीन अधर गमेर लुख के इस तरह से इस जगह को में फिल करने वाला हूँ यहाँ पर ehkä 521 की बात करें तो यहाँ पर मेरा सारे टिमों में पर 6 रवाड़ा ही रहने वाला है अगर आप चाहों तो यहाँ पर साकीबल हासान भी दे सकते हो ठीक है तो भाईयों यहाँ पर स्मॉल लिक की बात करें तो स्मॉल लिक का फाइनल कॉम्प्लीट टेम आपको टेलिग्रम पे मिलता है तो टेलिग्रम जूर ना बहुत जोरी है और इक बात बता दूँ हमारा जो स्मॉल लिक का विनिंग परसेंट इस होता है वो 70 से 80 परसेंट तक रहता है ठीक है तो स्मॉल लिक के फाइनल टेम के लिए आप हमारे टेलिग्रम भी जॉइन हो सकते हो और यह इस टेम में थोड़ा खासा जो भी बदलाब आता है मैं आपको टेलिग्रम पर पुबाइट करवा देता हूं ठीक है बाई तो चलो भाई और आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक कर दीजेगा और कॉमेंट में बताए आगा कि आपको हमारा प्रेडिक्शन कैसा लगता है तो उम के साथ मिलते हैं आगले और एक वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई